हाई एवरिवन आप सभी को और एक न्यू बीडियों स्वागत है तो दोस्तों आज की इस बीडियों में लोग बात करेंगे कि आप लोग अगर फिलिपकार्ट से कुछ प्रोड़क्ट मंगा है तो उसको रिटरन कैसे कर सकते और पैसा कैसे ले सकते तो बीडियों पर फोड़ा सा लोडिंग ले रहा है उसके यहां पर एकाउंट में जाके यहां पर आप लोग को ओडर को उपर चल जाना है जहां से आप लोग ओडर किये थे जो समान को ओडर किये थे यहां आप लोग को सारा कुछ दिख जाएगा तो देखे मैंने यहां माइक को ओडर किया था तो यह delivery भी हो चुका है तो इसको हमको return करना तो यहां पर देखिए return policy valid date 23 October मतलब 23 October तक हम return कर सकते हैं इसको यह date को ध्यान देना है आप लोग को उसके देखिए यहां पर return ओला option देखने के लिए मिल जा रहा होगा तो इस पर आप लोग को click करना है तो click करने बाद कुछ step का आ जाएगा इंटरफेस region for return क्यों आप इसे return करना चाहते हैं तो आप यहां पर देखिए लिखा हुआ what do you want to return आप लोग replacement कर सकते हैं refund अगर refund कर गएगा तो आप लोग को पैसा रिटान मिलेगा तो यहां refund में click करने बाद यहां पर देखिए bank account आप लोग को add करने के लिए मिल जागा तो यहां से आप लोग add new bank account में यहां सारा detail फिल कर देना आप लोग का bank का तो आप लोग को पैसा return आ जाएगा 7 दिन का अंदर अगर आप लोग को यही product दूसरा चाहिए तो replacement को उपर click कर देना है तो मुझे दूसरा चाहिए तो मैं replacement को उपर click करके यहां पर continue कर दता हूँ उसके submit request को उपर कर देना है तो देखिए हम लोग का यहां पर replacement successful हो चुका है तो यहां पर approval भी हो चुका है और यह 27 October को deliver होगा तो I hope आप लोग को पता चल गया होगा कैसे क करना है तो वीडियो पसंद आया तो लाइक किजिए और चैनल पर नहींग तो subscribe किजिए इसी तरह वीडियो देखने के लिए